आज मैं लेकर आई हूँ दाबेली की recipe. यह दिखने में जितना कलरफुल होता है, खाने में भी उतना ही मज़ेदार होता है। खट्टा, मीठा, तीखा, चटपटा आपको सारे टेस्ट आएंगे इसमें। तो चलिए इस बहुत ही टेस्टी dabeli recipe को बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले दाबेली का मसाला बना लेते हैं। आप चाहें तो dabeli masala बाज़ार से भी ख़रीद सकते हैं। फ़िलहाल हम dabeli masala घर पर बना रहे हैं, तो इसके लिए एक पैन में एक चौथाई कप साबुत धनिया ले लेंगे, एक टेबलस्पून जीरा, बारह काली मिर्च, एक तेज़पत्ता, एक चम्मच सौंफ, आठ से दस लौंग, दो काली इलायची, एक इंच दालचीनी, एक टेबलस्पून सफ़ेद तिल, दो टेबलस्पून सूखा घिसा हुआ नारियल डाल देंगे, चार सूखी लाल मिर्च, आधा चम्मच काला नमक, एक चम्मच आमचूर पाउडर, दो चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इसकी वजह से जब हम मसाला बनाएंगे ना आलू का दाबेली के लिए, उसका कलर बहुत बढ़िया आएगा। एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। इन सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इन मसालों को गैस पर मीडियम फ्लेम पर रख देंगे और इसे दो से तीन मिनट के लिए भून लेंगे। इन मसालों को लगातार चलाते हुए भूनिएगा। इतने सारे मसालों की वजह से दाबेली का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। जो दाबेली बनती है ना, वो हल्की खट्टी मीठी चटपटी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। सारे मसाले अच्छे से भुन गए। अब इन्हें हल्का ठंडा होने देंगे, उसके बाद इन्हें पीस लेंगे। इन मसालों को लगातार नहीं पीसिएगा, कुछ सेकंड चलाइएगा, फिर बंद करके चम्मच से चलाकर फिर पीसिएगा। ऐसा करने से जो मसाले हैं उसमें मॉइस्चर क्रिएट नहीं होगा अंदर की हीट की वजह से। अब इसमें आधा चम्मच चीनी ऐड करेंगे। मसाले भूनते समय चीनी को नहीं ऐड करिएगा, चीनी को लास्ट में ही ऐड करना है ग्राइंडर जार में। अब इन सारे मसालों को अच्छे से पीस लेंगे। पीसने के बाद इसे एक बोल में निकाल लेंगे और इसी के साथ हमारा dabeli masala बिल्कुल रेडी है। इसे आप दो से तीन महीने के लिए आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। नेक्स्ट अब इमली की खट्टी मीठी चटनी बना लेते हैं। एक कढ़ाई में तीन कप इमली का पानी ले लेंगे। इमली को गर्म पानी में आधे से एक घंटे के लिए भिगो कर रख दीजिए और उसके बाद सारा पानी अच्छे से निचोड़ कर छान लीजिए। अब इसमें एक चम्मच नमक ऐड करेंगे, एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे चटनी में बहुत बढ़िया कलर आएगा, और एक चौथाई चम्मच काला नमक ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इन्हें मीडियम हाई फ्लेम पर पकने देंगे जब तक ये जो इमली का पानी है ना, ये हल्का गाढ़ा ना हो जाए। बीच बीच में एक दो बार चलाकर चेक करते रहिएगा। ये देखिए मिक्सचर कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और ये जो मिक्सचर आप देख सकते हैं लैडल पर भी स्टिक हो जा रहा है। पकते हुए ये मिक्सचर लगभग आधा हो गया है। अब इस स्टेज पे इसमें हम चीनी ऐड करेंगे। सो मैं यहाँ लगभग आठ टेबलस्पून, लगभग आधा कप चीनी ऐड कर रही हूँ। आप चीनी अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं। चीनी मिक्स करने के बाद जब ये चीनी मेल्ट होगी तो ये मिक्सचर हल्का पतला हो जाएगा। इसे थोड़ी देर के लिए और पका लीजिएगा जब तक ये थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए।
और इसी के साथ हमारी इमली की खट्टी मीठी चटनी बिल्कुल रेडी है। आप देख सकते हैं इसमें बहुत ही बढ़िया कलर आया है। जैसे जैसे ये चटनी ठंडी होती जाएगी, ये और गाढ़ी होती जाएगी। इसे इस तरीके से हल्का पतला ही रखिएगा, बहुत ज़्यादा गाढ़ा नहीं करिएगा। ठंडा होने के बाद आप इसे फ्रिज में दो से तीन महीने के लिए रख सकते हैं स्टोर करके। इमली की खट्टी मीठी चटनी बिल्कुल रेडी है। नेक्स्ट अब लहसुन चटनी बना लेते हैं। ग्राइंडर जार में छः से सात सूखी लाल मिर्च ऐड करेंगे। सूखी लाल मिर्च को 10 मिनट के लिए गर्म पानी भिगो कर रख दीजिए, जिससे यह सॉफ्ट हो जाएगी और इसे पीसना आसान हो जाएगा। भिगोने से पहले इसके बीज निकाल लीजिएगा। अब इसमें जाएगा 10 से 12 लहसुन। लहसुन चटनी है तो लहसुन थोड़ा सा ज़्यादा ही ऐड करिएगा। अब इसमें जाएगा एक टेबलस्पून भुनी हुई मूंगफली। अब इसमें जाएगा स्वाद अनुसार नमक। चटनी में बढ़िया कलर आ जाए इसके लिए मैं इसमें ऐड कर रही हूँ आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। लास्ट में इसमें आधे नींबू का रस ऐड करेंगे और अब इन सारी चीज़ों को अच्छे से पीस लेंगे। इन्हें पीसने के लिए आप उस पानी का इस्तेमाल करिएगा जिस पानी में आपने सूखी लाल मिर्च को भिगाया था। पीसते समय जैसे ज़रूरत लगेगी उस हिसाब से थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए इसे बिल्कुल गाढ़ा पेस्ट पीस लीजिएगा। सारी चीज़ें अच्छे से पिस गई हैं और गार्लिक चटनी बिल्कुल रेडी है। इसे एक बोल में निकाल लेंगे। नेक्स्ट अब मसाला मूंगफली बना लेते हैं। एक पैन में एक चम्मच ऑयल ले लेंगे। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब इसमें आधा कप भुनी हुई मूंगफली डाल देंगे। मूंगफली को भुनने के बाद उसका छिलका निकाल लीजिएगा। अब इसमें आधा चम्मच dabeli masala ऐड करेंगे। आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। एक चौथाई चम्मच चाट मसाला ऐड करेंगे। अब इन सारे मसालों को मूंगफली के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आप चाहें तो आप मसाला पीनट बाज़ार से भी खरीद सकते हैं। सारे मसाले मूंगफली के साथ अच्छे से मिक्स हो गए और इसी के साथ हमारी मसाला मूंगफली बिल्कुल रेडी है। नेक्स्ट अब आलू का मसाला बना लेते हैं। सेम पैन में लगभग एक से दो टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। जब ऑयल हल्का गर्म हो जाएगा तब इसमें हम एक चम्मच dabeli masala ऐड करेंगे और इसे बाद चलाकर ऑयल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके बाद इसमें दो छोटे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। मसाले अच्छे से मिक्स करने के बाद इसमें तीन से चार मैश किए हुए उबले आलू ऐड करेंगे। आलू के साथ ही इसमें ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन आलूओं को मसालों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जब आलू को मिक्स करेंगे सारे मसालों के साथ तो आप देखेंगे जो मिक्सचर है आलू का काफ़ी ड्राई है। जब सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएंगे तब हम इसमें दो से तीन टेबलस्पून इमली की चटनी ऐड करेंगे और इसमें लगभग तीन से चार टेबलस्पून पानी ऐड करेंगे। ये जो आलू का मसाला है ये थोड़ा गीला होना चाहिए, मतलब ये जो आलू का मसाला है ये ड्राई ना हो। इन सारी चीज़ों को एक दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स करते हुए पका लेंगे।
और इसी के साथ आलू का मसाला बिल्कुल रेडी है। अब दुकान में जैसे दाबेली का मसाला सजाते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही इसे हम सजा लेंगे। सो मैंने आलू का मसाला एक प्लेट पर इस तरीके से ले लिया है। इसके ऊपर बारीक कटे हुए प्याज रख देंगे। अब इसके ऊपर जाएगा मसाला पीनट। इसके बाद इसके ऊपर घिसा हुआ सूखा नारियल रख देंगे। अब इसके ऊपर चॉप की हुई धनिया की पत्ती रख देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे अनार के दाने। इससे ये बहुत ही कलरफुल दिखते हैं और दाबेली में बहुत ही अच्छा टेस्ट भी आता है इनकी वजह से। और लास्ट में बिल्कुल बारीक वाले सेव, जिन्हें नायलॉन सेव बोलते हैं, उसे डाल देंगे। और इसी के साथ ये जो हमारा मसाला है बिल्कुल रेडी है। अब फटाफट सारी चीज़ों को असेंबल करके दाबेली बना लेते हैं। आलू का मसाला, इमली की चटनी, नायलॉन सेव, मसाला पीनट, गार्लिक चटनी, बारीक कटे हुए प्याज, अनार के दाने और बारीक कटे हुए धनिया ले लेंगे। अब एक पाव ले लेंगे। मेरे पास दाबेली वाले पाव तो नहीं थे, मेरे पास ये सर्कल वाले पाव हैं। अगर आपके पास दाबेली वाले पाव हों तो आप उनका इस्तेमाल करें। दाबेली बनाने के लिए जिस पाव का इस्तेमाल करते हैं वो बहुत ही सॉफ्ट होता है। दाबेली वाले पाव ना हो तो आप सिंपली बर्गर बन भी ले सकते हैं। अब इसके ऊपर जो हमने गार्लिक चटनी बनाई है वो लगा देंगे और गार्लिक चटनी के ऊपर इमली की चटनी लगा देंगे। अब इसके ऊपर जो हमने आलू के मसाले का मिक्सचर बनाया है वो रख देंगे। आलू के मसाले को पाव के ऊपर अच्छे से फैला दीजिएगा। आलू की एक लेयरिंग करने के बाद इसके बाद हम इसके ऊपर एक और लेयरिंग करेंगे, पर उससे पहले हम इसके ऊपर थोड़े से प्याज, थोड़ी सी मसाला मूंगफली, थोड़े से अनार के दाने, थोड़ा सा नायलॉन सेव और थोड़ी सी धनिया पत्ती रख देंगे और थोड़ी सी इसके ऊपर से इमली की चटनी डाल देंगे। अब फिर से इसके ऊपर हम थोड़ा सा आलू का मसाला लगा देंगे। आलू का मसाला लगाकर इसके ऊपर थोड़ा सा नायलॉन सेव रखकर इसे हम बंद कर देंगे। अब दाबेली को हल्के हाथ से प्रेस करते हुए बंद कर लेंगे और इसी तरह हम बाकी दाबेली को भी रेडी कर लेंगे। अब लास्ट स्टेप इन दाबेलियों को सेक लेते हैं। तवे पर थोड़ा सा बटर डालकर इस तरह से फैला देंगे। इसके ऊपर जो हमने दाबेली रेडी किया है उसे रख देंगे। इन्हें कुछ सेकंड के लिए नीचे साइड से सिकने देंगे। जब ये नीचे साइड से हल्के सिक जाएँगे, इन्हें हम पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी सेक लेंगे। ध्यान रखिएगा, इन्हें क्रिस्पी नहीं करना है, बस हल्का सा कह लीजिए गर्म करना है। इन्हें फिर गर्मा गर्म सर्व करें, ये खाने में बहुत ही बढ़िया लगते हैं। कुछ सेकंड सेकने के बाद इसे वापस से पलट लेंगे और फिर तवे से उतार लेंगे। और इसी के साथ हमारी दाबेली बिल्कुल रेडी है। लास्ट में जस्ट गार्निशिंग के लिए आप इसके ऊपर इस तरीके से नायलॉन सेव लगा सकते हैं। और बस आप गर्मा गर्म इन दाबेलियों को सर्व करें, ये हर किसी को बहुत पसंद आएगा। ये डिश दिखने में जितना कलरफुल है, खाने में भी उतना ही फ्लेवरफुल है। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।